गुजश्टा कई बरसू के दोरान जुमू कश्मीर में जंगली जानवरों के हमले में कई अफराद अपनी जान गवा बेटे हैं जबकि सेंगडों की तेदाद में लोग भी जंगली जानवरों के हमले में जखमी हो गए बढ़ते हुए इन हमलों को रोकने के लिए मकमे जंगली हयात हर मुम्किन कोशिश में लगे हुए हैं लेकिन कई जगों पर मकमे को भी बहुत सारे दिक्कते पेश आते हैं मकमें जंगली हायात का कहना है कि फल्दार दरख्तूं की काश्ट और जंगलात के इलाकों के करीब पॉल्ट्री फार्मस का क्याम जंगली जानों को अपनी तरफ मुतवजा करता है इसी हवाले से ग्लेशर टाइमस के साथ गुपतुगू करते हुए मकमें जंगली हायात के ड कोई नया फिनामिना तो है नहीं कि जो बस्तिया जंगल के करीब है तो वहां पर अकसर वाइल एनेमल की साइटिंग होती है लेकिन अब क्यूंकि लोग बहुत जड़ा अवेर होगे और जो प्रेजेंस अफ आनेमल जो है फ्रीक्वेंटी जो है या बहुत जल्दी से रिपोर करते हैं और दूसरा लोगों की जो इसमें रिस्पॉंसिबिल्टी बनती है लोगों की जो हम डूस और डूस का एक लिस्ट जो है या एडवाइजरीज इशू करते है वो कौन-कौन सी होगी और लोगों का सपोर्ट हमें किस तरह से वहां पर चाहिए होगा सबसे पहले में इसमें देपार्टमेंट की बात पर आओंगा तो डिपार्टमेंट के पास जो है जगा जगा पे हमारे पास ने, जो है एक रिस्पॉंस इसी भी बने जाते हैं कि ताकि किसी भी man-anonocyDeal conflict situation को जो है प्रउपर ली डिया जाए तो आक्शिलि ये जो हमारे पास control rooms या rescue control rooms होते हैं इनके पास property equipmentry एक range of equipment होता है जिसमें tranquilizing guns होते हैं net guns होते हैं camera traps हमारे पास होते हैं या trap cages हमारे पास होते हैं इसी तरह से जो है हमारे पास staff के पास night vision biniculars रहते हैं snack catchers रहते हैं even wild cats है या porcupines उनको पकड़नी के लिए हमारे पास occupants रहते हैं so दूसरी important बात इस perspective से ये कि जो हमारा control room होता है तो उनको इस तरह से उनकी training होई होती है उनको train किया जाता है कि जब भी कोई conflict call हो तो उनको कम से कम time लगे एक conflict की जगा पे पहुँचने के लिए तीसरी बात कभी कभी हमें कहीं पे कोई ऐसी जगा है जहां पे frequent sightings report होती है say in case of leopard या फिर black bear के case में तो वहां पे हमारे पास एक mechanism रहता है कि हम वहां पे camps इंस्टॉल करते हैं ताकि उस area को हमारा staff monitor करे properly और चोती बात जब ऐसी frequent sightings कहीं पे होती है frequent appearance of wild animal की किसी area में होता है तो एक proper research based mechanism एड़ाप्ट किया जाता है जहां पे हम tracks को जो है या animal के tracks को study करनी की कोशिश करते हैं कि कहां से आ सकता है क्या क्या possibilities बनती है और accordingly हम अपनी camps की position को या cages की position को हम pick करते हैं में या CHOUSE करते हैं और इस जरिये से मैं आपको एक चीज आपके जरिये से मैं आपको लोगों को ये बात बताना चाता हूँ कभी-कभी aasi situations में जो है लोग हमें बोलते है कि यहाँ पी हमे想ाई केईज चीए वहाँ पी हमें तो ये positions को select करके cages को install करते हैं हम आपके concerns समझते हैं लेकिन हमारा जो position of installation of cage होता है वो एक research based mechanism के तहत होता है तो उसमें जो है आप department के लोगों के साथ cooperate करें जहां तक लोगों की बात आई लोगों, मैं जो हमारे लोग है हमारी अवाम है तो उनको मैं request करना चाहूंगा कि जो advisories or do's and don'ts department issue करता है from time to time particularly उन्हें अरियाज में जहां पे wild animals की frequent sighting जो है report की जाती है तो वो एक तो follow करें और उनमें main चीज यही है कि हम अकसर कहते हैं, मैं एक example दूँगा orchards की हमारे भागात होते हैं तो वहां पे लोग जाते हैं तो हमारी कुछ बड़ी simple सी advisories होती है simple सी instructions होते हैं जैसे कि अगर आफ भाग में जाएं तो कोई ऐसा एक drum अपने साथ लेके चलें या कोई ऐसी चीज लेके चलें जहां से जिससे आप जो है एक जोर की आवाज जो है produce कर सकते हैं तो उसे अगर कहीं पे vicinity में आफके इर्द के जो है animal होगा तो वो जो है disturb होके बाग जाएगा दूसरी important बात कि जो है अगर आप ऐसे area में हैं जहां पे इससे पहले भी animals की sighting जो है report हुई है तो अकेले ना जाएं particularly early morning का जो time होता है या even चार बजे के बाद का जो time होता है तो उस वकत जो है groups में चलें दो तो तीन तीन चार चार जो है लोग एक साथ चलें तीसरी important बात जो है ऐसे areas में जो है बच्चों को अकेला ना छोड़ें it's very important कि एक adult जो है या एक mature एक person या दो लोग जो है एक बच्चे को जो है basically accompany करें ताकि जो है क्योंकि बच्चा जो होता है चोड़ा बच्चा जो है ये बहुत ही easy एक target बन सकता है एक wild animal के लिए ठीक तीसरी बात जो है अगर कहीं पे आप ने माल लिए ये कोई wild animal देखा ठीक है तो सबसे पहली चीज जो है कोशिश करें उसको disturb ना करें कोशिश करें आप एक safe shelter ले या एक safe passage ले और immediately जो है department की जो आपके पास numbers रहते हैं आप numbers पे call करें even my number is in public तो आप मुझे directly call कर सकते हैं या हमारे range officers से लेके foresters है, deputy foresters है wildlife guards है या बाकी staff जो हमारा होता है तो उनके numbers आपके पास रहते हैं या in charge control rooms का आपके पास number रहते हैं तो वहाँ पे call करें इस conflict situation को खुद अपनी level पे deal करने की कोशिश ना करें या department के पास या department का जो अगर आपका sudden encounter किसी animal से होता है तो usually animal self defense may retaliate कर सकता है लेकिन अगर आप दूर से एक जानवर को देखते हैं तो usually ऐसा होता है कि जानवर जो है अपना एक safe track route जो है या safe track लेके जो है उस जगा से जो है चला जाएगा so that's why it's important कि आप animal को disturb ना करें शोर ना करें पत्थर ना चलाएं ठीक है इसमें retaliation का खत्रा हो सकता है और आखरी बात जब कहीं पे हमें कोई conflicting situation मिल जाती है जहां पे ये ascertain हो चुका है कि wild animal है या wild animal की movements जो है report हुई है तो जब हम अपनी team बेजते हैं ground पे तो उनके साथ cooperate करें उनको अपना काम करने दें कभी-कभी ये animals जैसे leopard की आप बात करें ये बड़ा active animal होता है बड़ा ही इसमें बड़ा swift animal होता है तो within a span of minutes जो है ये कहीं kilometer आप से दूर बाग सकता है तो इस सिलसले में जो है जब department के लोग जो है या department का अमला जो है ground पे हो तो उनको जो है आप अपने हिसाब से strategize करने दें कि किस तरह से conflicting situation किया conflict situation को handle करना है आपकी cooperation as situations में department की बहुत help कर सकता है और जो conflict create या manual conflict कहीं पे अगर exist हुआ तो department उसको बहुत कम time में resolve कर सकता है अगर आप cooperate करेंगे department के अमले के साथ